द्वितीय विश्व युद्ध का नाम सुनते ही दिलो दिमाग में रक्त, हाहाकार और तबाही का मंजर सामने आ जाता है। इस युद्ध से जुड़ा 9 मई 1945 का दिन काफ़ी अहम हो जाता है, क्योंकि इसी दिन नाजी जर्मन सेना ने द्वितीय विश्व युद्ध में आत्मसमर्पण किया था और इसी दिन हर साल विजय दिवस के अवसर पर रूसी परेड का आयोजन किया जाता है। इस साल भारतीय प्रधानमंत्री ने रूसी राष्ट्रपति को बधाई संदेश भेजा है। इसके साथ ही भारत इस अवसर पर अपना त्रिसेवा दल भी भेजेगा। यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि कोविड 19 के चलते इस बार की परेड 24 जून को आयोजित की जाएगी। आपको बता दें कि द्वितीय विश्व युद्ध यूरोप में साल उन्नीस सौ उनतालीस में शुरू हुआ था, जो सितंबर 1945 तक चला। इस युद्ध में एक तरफ़ धुरी राष्ट्र थे तो दूसरी ओर मित्र राष्ट्र। धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व जर्मनी, इटली और जापान ने किया तो मित्र राष्ट्रों का नेतृत्व ब्रिटेन, अमेरिका और फ्रांस जैसे देशों ने किया। युद्ध के कारणों पर नज़र डाला जाए तो 1920 की वर्साय संधि, जर्मनी और इटली की विस्तारवादी नीति, साम्राज्यवादी शक्तियों के साथ में जापान का उदय जैसे कारण महत्वपूर्ण थे। इसके परिणाम और भी भयावह थे। यहूदियों की हत्या, हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु हमला, उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरू हुआ शीत युद्ध जो सोवियत संघ के विघटन तक जारी रहा। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना भी इसी युद्ध का परिणाम था। इस बीच भारत के साथ रूस के रिश्ते भी बनते बिगड़ते गए, लेकिन आज भारत और रूस के बीच दोस्ताना संबंधों को देखा जा सकता है। भारत के मेक इन इंडिया कार्यक्रम को रूस के प्रौद्योगिकी हस्तांतरण के ज़रिए रक्षा उपकरणों के निर्माण को बढ़ावा देना, व्लादिवोस्टक शिखर सम्मेलन 2019 के बाद दोनों देशों के बीच सशस्त्र बलों के लिए रसद सहायता और सेवाओं में पारस्परिक सहयोग को संस्थागत रूप देने पर सहमति बनाना, उत्तर प्रदेश के लखनऊ में आयोजित पाँचवें भारत रूस सैन्य उद्योग सम्मेलन के दौरान दोनों देशों की कंपनियों द्वारा रक्षा उपकरणों को विकसित करने के लिए समझौता जैसे महत्वपूर्ण कदम हैं, जो भारत रूस के मज़बूत रिश्तों को बयां करते हैं। दोनों देशों के बीच रक्षा क्षेत्र को लेकर दीर्घकालिक और व्यापक सहयोग रहा है। अमेरिका की तमाम चुनौतियों के इतर दोनों देश रक्षा प्रणालियों के उत्पादन की ओर लगातार विकसित हो रहे हैं।